यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जब मैं स्टील के इस स्केल को, जिसकी आधे से ज़्यादा लंबाई मेज से बाहर निकली है, मेज पर रखने का प्रयास करता हूँ तो यह बार बार गिर जाती है। लेकिन जब मैं इसको हथौड़ी एक विशेष स्थिति में लेकर धागे की सहायता से लटकाने का प्रयास करता हूँ तो देखिए अब इसको मैं संतुलित करने का प्रयास कर रहा हूँ तो ये आसानी से रख जाती है। देखिए, हल्का सा थोड़ा सा प्रयास करूँगा और ये बिल्कुल हाँ संतुलित हो गई। क्या बढ़िया आधे से ज़्यादा भार, बहुत अधिक भार मेज के बाहर लटका हुआ है। इसको मैं हिलाने डुलाने का प्रयास भी कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी ये बहुत अच्छी तरह से संतुलित है। ऐसा क्यों होता है? पहले हम गुरुत्व केंद्र के बारे में जानते हैं, फिर हम संतुलन के बारे में समझेंगे। तो गुरुत्व केंद्र, किसी वस्तु का गुरुत्व केंद्र वह बिंदु होता है, चाहे वस्तु किसी भी स्थिति में क्यों न रखी जाए, वस्तु का समस्त भार उस बिंदु पर कार्य करता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बच्चे लोहे के तार के एक सिरे को अंगुली में रखकर संतुलित करने का प्रयास कर रहे हैं, मतलब इस तार को अपनी उंगली में रोकने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये सफल नहीं हो पा रहा है, बार-बार तार इनसे गिर जाता है। लेकिन जब हम इसी तार को एक विशेष स्थिति में मोड़ देते हैं, तब हम इस तार को चाहे जितनी देर तक लटकाए रहें, कोई दिक्कत नहीं हो रही है। मतलब ऐसा करने में हम सफल हो जाते हैं। अब हमारा तार का जो सिरा है उंगली पर काफ़ी देर तक रखा रहता है। पिछली बार की तरह यहाँ पर अब बच्चे तार को ना लेकर एक पेन को अपनी उंगली पर रखने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन इस बार भी वे सफल नहीं हो पा रहे हैं, या रखेंगे तो थोड़ी समय के लिए रख पाते हैं। यदि हम इस पेन में तार बांधकर उससे कोई भार लटका देते हैं तो हम देखते कितना मज़ा आता है। तार की हम स्थिति बदल बदल कर कितनी आसानी से इस पेन को अपनी उंगली पर स्थिर रख सकते हैं।
स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने ये वादा ये वादा कर लिया हमने।
स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने, देश से अपने ये वादा कर लिया हमने।
स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने ये वादा ये वादा कर लिया हमने। स्वच्छ भारत का इरादा इरादा कर लिया हमने देश से अपने ये वादा ये वादा कर लिया हमने।
स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने।
को इस तरह खड़ा करने का प्रयास करते हैं तो गिर जाती है ना। लेकिन इसी माचिस की जब हम कांटे और चम्मच को इस प्रकार फंसाते हैं और माचिस की तीली इसके बीच में डालते हैं और इसको गिलास के ऊपरी सिरे पर रखते हैं, तब देखिए संतुलन क्या है, आइए इसके बारे में जानते हैं। वस्तु का भार गुरुत्व केंद्र से ठीक नीचे की ओर कार्य करता है, अतः गुरुत्व केंद्र पर वस्तु के भार के बराबर ऊपरी बल लगाकर हम वस्तु को संतुलित कर सकते हैं। जब किसी वस्तु पर कई बल इस प्रकार लग रहे हों कि वस्तु ना तो रेखीय गति करे और ना ही घूर्णन गति करे, तो वस्तु संतुलन में कहलाती है। कोई भी वस्तु उस समय तक संतुलन अवस्था में रह सकती है जब तक उसके गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा उस वस्तु के आधार के क्षेत्रफल के अंदर से होकर गुजरती है। मतलब यह है कि गुरुत्व केंद्र से होकर जो जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा है वो वस्तु के आधार से, जिस पर वस्तु टिकी हुई है, उसके आधार से होकर गुजरनी चाहिए। यदि यह रेखा आधार के क्षेत्रफल से बाहर हो जाती है तो वस्तु का संतुलन बिगड़ जाता है और वस्तु गिर पड़ती है। यही कारण है कि वस्तु के आधार का क्षेत्रफल जितना बड़ा होगा, वस्तु का संतुलन उतना ही अधिक स्थायी होगा। जब हम पानी से भरी बाल्टी अपने दाएं हाथ में लेकर चलते हैं तो बाएं हाथ की तरफ झुक जाते हैं। वास्तव में ऐसा हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमारे गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली ऊर्ध्वाधर रेखा हमारे पैरों के बीच में होती है।